असलाम अलेकुम वेलकम टु जी एफेक्स मेंटॉर में आपका टीचर इम्रान और आज मैं लेकर आए हूँ आपके लिए एक छोटा सा सिंपल आइकन का ट्यूटोरियल और आइकन हम क्या बनाएंगे एक छोटा सा बल्ब आइकन नाओ यह बल्ब आइकन यूजिली हम छोटी किसी ट देने के लिए यूजिए कर सकते हैं या आई यह बहुत सींपल सा है मैं इस तरह çevra के और आजये फीचर में टुट्यूरियल जो कि सिंपल आईकन स्थी व्म में मेरी एक्सपर्टीज बेसिकलिए आइकन सपर है एस जो जरूर सेखाने ऐन थीक है आहिए देखते ना first of all का आपने यह करना है का आपने एक चोटा सा सर्क्ल बनाना है है चोटा सब का मतलब normal size का and see मैं को terrorism से या size वगरक को नहीं देख रहा हूं and circle बनाने के बाद आपने बना है एक यदर square ठीक है so मैं shift के साथ बना रहा हूं और बाराहल आगर आप juvenile अक में करें यह थोड़ा से ज्यादा लग रहा है ना इन दोनों को अलाइन करना है सेंटर में एंड फाइनली आप यह करें के शेप बिल्डर टूल लेकर के इन सब को आपस में जोड दें या आप योनाइट भी कर सकते हैं नेक्स्ट काम आपने डरेक्स लेक्शन लेना है और यह दो पॉंट्स सेलेक करें गार्या और यह वाला और इन का यह जो विजट्स आ रहे होते हैं इन को ड्राइग करके आपने करना है कर ना बिल्कुल आगे तक मत को लेके जाएएगा चोटा सा काम रुख जाएगा हमारा थोड़ा सा कम लेके जा रहा हूं ठीक है यह याद रखें जब भी आप यह इस तरह से कॉर्णर विजट्स को ड्रैग करते तो यह कुछ आइक यह एक्स्ट्रा एंकर पॉइंट्स यहां पर आड हो जाते हैं सही यह बारल जैसे एड हुआ हुआ हमें यह इसको दूर इससे इसलिए रखना था क्योंकि मुझे इन दोनों को पकड़के भी थोड़ा सा कर्व करना है ठीक है जी ना एक चोटा सा काम यह कर लें के इस पूरे को सब्सक्राइब करके मैं फिल कर रहा हूं जिस विकास के हमें सेग्मेंट टूर के तरू किये इसमें आप स्ट्रोक का कलर भी वही ब्लाक रख लें जो मैंने यहां पर रखावा है एंड इसके जो वेट है मैं कर रहा हूं तक्रीवें 20 प्लस मैं कर रहा हूं उसका राउंड का ठीक है ना यह चीज हम राउंडेड रेक्टेंगल से भी बना सकते थे बट मुझे रखता है कि मैं इस से थोड़ा से ज्यादा कमफर्टेबल हूं लाइन से और एजिली हम चीजों को मैंज कर सकते हैं इसी कि मैंने एक कॉपी यहां ली और कंट्रोल डी लास्ली आपने कुछ नहीं करना एक चोटा सा सरकल बनाना है और इस उपर व करने लिए आपको यह करना है कि इसको फिल में करें और यह जो दो पॉइंट्स है और असा बहुत हलका सा कर देगा ठीक है और यह इसको लाकर रहे नीचे इस जाए यह आपको डिस्टेंस की खुद इंडिकेशन दे रहा होगा बट यस आपका सिंपल सा पल्प आइकन आप आफ आउटलाइन स्ड्रोक भी कर सकते हैं आप यह एक्सपैंड करना चाहें तो एक्सपैंड भी कर सकते हैं बैसिकливо दुनों को काम एक है बस यह कि अगर मैं expand पर जाता हूं तो यह मुझसे कुछ पूछता है कि किस चीज को expand करना है लेकर अगर मैं पाथ में जाकर outline stroke पर करता हूं तो यह एक step में आपको पाथ को फिल में convert करके दे देगा यहां से चोटा सा मुझे यह वाला पार्ट चोटा सा चेंज करने का दिल चाहरा है लाइक मैंने direct selection से यह points select किये और चार पांट शे और शे points इसको भी मैं अंदर लियाता हूं एक दो दूजार पांट से अचिट आए बिलीव हमारा icon ready है ना इसको अगर आप किसी background पर रखके देखे तो वह ज्यादा बेहतर लगेगा तो अपना साल्ग द लगार इक कलर दे रहा हूं दोड़ को सा एक लाइड आप से लेड़ ले डार वह टोड़ा घ्र ओड़ा दर लक्रा देखें लेकर राहें पर्पल कलर तो डोड़ा को रहा हूं अ-त यह वाले को मैं आच्छी सिंपल सा लाइट क्रे या वाइट यह हमारा एक बल्ब का आइकन रेडी है ना एक चीज और जो मैं आइकन इसको बार बार क्यों कह रहा हूं क्योंकि यह बहुत सिंपल सा है और इसकी खास बात यह है कि अगर आप इसको बहुत चोटा भी कर देंगे तो यह आपको शार्प दिख रहा होगा क् कि नमबर वन इसका जोमेटरी बहुत सिंपल सी है नमबर टू यहां मैंने लाइन में गैप ज्यादा रखे हैं तो यह हमें शायद रखा करें कि आप जो भी चीज बनाएं वो छोटे साइज पर भी अगर सही दिख रहे हूं स्पेशली आइकन और लोगो इन दोनों में यह सेम चीज कॉमन है सिंपल एंड हर साइज में क्लेरली दिखने चाहिए तो आप ने कोई चोटे से टुटारियल अच्छा लगा होगा और कर अच्छा लगा है तो प्लीज लाइक करें और अगर सब्स्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्स्राइब करें थैंक यू झाल